Hey guys, this is Sonu ahlawat और आज इस वीडियो में आपके लिए लेकर आया हूं top 10 father of all government jobs। यानी कि आज इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगा इंडिया की 10 सबसे बेस्ट, सबसे जबरदस्त government jobs. यानी कि फ्रेंड्स, अगर आप इनमें से किसी भी जॉब को क्रैक कर लेते हो तो आपकी लाइफ हमेशा हमेशा के लिए जबरदस्त सेट हो जाएगी। फ्रेंड्स, सभी पोस्ट हायर लेवल की पोस्ट है, सिलेक्शन होने के बाद बहुत ही जबरदस्त ग्रेड पे बहुत ही जबरदस्त सैलरी आपको देखने को मिलेगी। और फ्रेंड्स, सबसे अच्छी बात यह है कि आने वाले 12 मंथ्स के अंदर ही इन सभी government jobs के लिए ऑनलाइन फॉर्म आपको देखने को मिलने वाले हैं। तो भाई अभी से धुआंधार वाली तैयारी शुरू कर दीजिए। और फ्रेंड्स, इतना ही नहीं, एक एक जॉब का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी आपको डिटेल से बताता चलूंगा कि किस पोस्ट के लिए एज लिमिट, एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या मांगी जाती है। तो फ्रेंड्स, वीडियो बड़ा ही इंपॉर्टेंट, इंटरेस्टिंग रहने वाला है, इसलिए आखिर तक जरूर देखिएगा। वीडियो शुरू करने से पहले आपको एक मोस्ट इंपोर्टेंट इंफॉर्मेशन दे दूं। फ्रेंड्स, Way to Success की जो सबसे बेस्ट जनरल अवेयरनेस की बुक है, दोनों ही इनका हमने कॉम्बो क्रिएट कर दिया, दोनों को आप एक साथ परचेज कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अमेजोन फ्लिपकार्ट के ऊपर बुक अवेलेबल है, मिस मत करिए, फटाफट बुक को परचेज करके धुआंधार तैयारी शुरू कर दीजिए। हर एक एग्जाम को आप चुटकियों में क्रैक करके आओगे। तो चलिए फ्रेंड, ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते, फटाफट शुरू करते हैं। तो चलिए फ्रेंड, शुरुआत करते हैं जॉब नंबर 10 से, जो कि निकल के आती है यूपीएससी ईपीएफओ एपीएफसी रिक्रूटमेंट की तरफ से। यानी कि फ्रेंड्स, यूपीएससी के थ्रू ईपीएफओ, जो कि एक सेंट्रल गवर्नमेंट का डिपार्टमेंट है, मतलब एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन, जिसके अंदर एक ऑफिसर लेवल की पोस्ट के ऊपर वैकेंसी निकलती है। पोस्ट का नाम है हमारा एपीएफसी, यानी कि assistant provident fund commissioner. Friends, इस पोस्ट के लिए अगर आपने कोई भी बैचलर डिग्री पास किया हुआ है तो आप एलिजिबल है, आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। फ्रेंड्स, जनरल वालों के लिए 21 से 27 साल एज लिमिट रखी जाती है। फ्रेंड्स, इस पोस्ट का जो ग्रेड पे है ना, वो 4800 रुपए ग्रेड पे है, यानी कि इस पोस्ट के ऊपर सिलेक्शन होने के बाद आपकी इनिशियल इन हैंड सैलरी 85,000 के आसपास रहने वाली है। तो अपने आप में बहुत ही जबरदस्त अपॉर्चुनिटी मानी जाती है, बहुत ही बढ़िया पोस्ट इसको मानी जाती है। इस वैकेंसी का फाइनल रिजल्ट आ चुका है 2020 वाली वैकेंसी का, तो ये वैकेंसी बहुत ही जल्द 2022 में निकलने वाली है, तो तैयारी शुरू कर दीजिए, इस बार आपको इस अपॉर्चुनिटी को फोड़ना है। बात करते हैं भाई वैकेंसी नंबर 9 के बारे में, जो कि निकल के आएगी IBACIO post की तरफ से। फ्रेंड्स, IB के बारे में आप जानते होंगे, इंटेलिजेंस ब्यूरो, जो कि भारत के खुफिया विभाग है, इसके अंदर एक पोस्ट हमारी निकलती है ACIO, यानी कि assistant central intelligence officer. Friends, इस पोस्ट के लिए अगर आपने कोई भी बैचलर डिग्री पास की हुई है तो आप एलिजिबल, आप फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे। जनरल वालों के लिए एज लिमिट 18 से 27 साल इसमें रखी जाती है। इस पोस्ट का भी ग्रेड पे बहुत ही अच्छा होता है, सिलेक्शन होने के बाद इनिशियल इन हैंड सैलरी आपको 72,000 से भी ज्यादा देखने को मिल जाती है। फ्रेंड्स, ये वैकेंसी लास्ट 2020 दिसंबर के आसपास निकली थी। 2 साल में एक बार ये वैकेंसी जरूर निकलती है। 2022 के लास्ट मंथ में आपको ये वैकेंसी गारंटीडली देखने को मिलेगी। बहुत ही जबरदस्त अपॉर्चुनिटी है, तैयारी अभी से शुरू कर दीजिए।
बात करते हैं अपॉर्चुनिटी नंबर 8 के बारे में, जो कि निकल के आएगी हमारी NHB assistant manager post की तरफ से। Friends, NHB national housing bank, जिसके अंदर असिस्टेंट मैनेजर की पोस्ट के ऊपर एक वैकेंसी निकलती है। हालांकि वैकेंसीज बहुत ज्यादा नहीं होती, लिमिटेड वैकेंसी होती है, लेकिन यार जबरदस्त पोस्ट है, बहुत ही डिजायरेबल पोस्ट है। फ्रेंड्स, अगर आपने कोई भी बैचलर डिग्री पास की हुई है आप एलिजिबल है। जनरल वालों के लिए एज लिमिट 20 से 30 साल इसमें रखी जाती है। बहुत ही जबरदस्त ग्रेड पे है इस पोस्ट के ऊपर। इनिशियल इन हैंड सैलरी शुरुआत में ही आपको 56 से 60 हजार के आसपास मिलती है। ये वैकेंसी हर साल दिसंबर मंथ के अंदर निकलती है, तो तैयारी अभी से शुरू कर दीजिए। बात करते हैं भाई जॉब नंबर 7 के बारे में, जो कि हर साल निकल के आती है। जी हां, मैं बात कर रहा हूं यूपीएससी CAPF AC post के बारे में। हर साल यूपीएससी के थ्रू CAPF, जो हमारी सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्सेज है, जिनको हम पैरामिलिट्री फोर्सेज भी बोल देते हैं, जिसमें हमारा CRPF, BSF, CISF, ITBP, SSB आता है। इन सभी फोर्सेस के अंदर असिस्टेंट कमांडेंट की पोस्ट के ऊपर एक वैकेंसी निकलती है। ये वैकेंसी हर साल अप्रैल मंथ के आसपास निकल जाती है। अगर आपने कोई भी बैचलर डिग्री पास की हुई है तो आप एलिजिबल, आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। 20 से 25 साल जनरल वालों के लिए एज लिमिट रहती है। सिलेक्शन होने के बाद इनिशियल इन हैंड सैलरी ही आपकी इसमें 56,000 के आसपास होती है, क्योंकि बड़ी पोस्ट है, ऑफिसर लेवल की पोस्ट है, असिस्टेंट कमांडेंट की पोस्ट है, तो हर साल पोस्ट निकलती है। अभी से तैयारी करना शुरू करोगे तब जाके बात बनेगी। बात करते हैं जॉब नंबर 6 के बारे में, जो कि निकल के आएगी NIACL AO या फिर असिस्टेंट पोस्ट रिक्रूटमेंट की तरफ से। फ्रेंड्स, NIACL का मतलब है new India assurance company limited, जिसके अंदर एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर या फिर असिस्टेंट की पोस्ट के ऊपर हर साल वैकेंसी जरूर निकलती है। एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर की पोस्ट के ऊपर 2021 में ये वैकेंसी निकली थी, शायद अभी तक फाइनल रिजल्ट भी आ चुका होगा। बहुत ही जबरदस्त लेवल की पोस्ट होती है, बहुत ही हायर रैंक वाली ये पोस्ट मानी जाती है। कोई भी अगर बैचलर डिग्री पास की हुई है आप एलिजिबल, आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। जनरल वालों के लिए 21 से 30 साल इसमें एज लिमिट रखी जाती है। इस पोस्ट का ग्रेड पे बहुत ही ज्यादा होता है, शायद 4800 से भी ज्यादा होता है, इसलिए इनिशियल इन हैंड सैलरी आपको लगभग 60 से 62 हजार के आसपास मिलती है। ये वैकेंसी आपको नवंबर या फिर दिसंबर के अंदर देखने को मिल सकती है, या तो एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर की पोस्ट के ऊपर मिलेगी या फिर असिस्टेंट की पोस्ट के ऊपर मिलेगी। कोई सी भी पोस्ट हो, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बिल्कुल सेम रहता है। बात करते हैं भाई जॉब नंबर 5 के बारे में, जो कि है हमारी, इसको कौन नहीं जानता यार, मैं बात कर रहा हूं ssc cgl recruitment के बारे में। हर साल ssc cgl combined graduate level की एक पोस्ट निकालता है, जिसके अंदर वेरियस पोस्ट हमारी रहती है, यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट की जो डिफरेंट डिफरेंट बड़ी बड़ी मिनिस्ट्रीज हैं, बड़े बड़े डिपार्टमेंट्स हैं, जैसे कि इंटेलिजेंस ब्यूरो हो गया, सीबीआई हो गया, इनकम टैक्स हो गया, कस्टम्स हो गया, एक्साइज हो गया, नारकोटिक्स हो गया, और भी वेरियस हमारी डिपार्टमेंट्स है। अगर आप इनको ज्वाइन करना चाहते हो on a higher rank, on a higher post, बड़ी ऑफिसर की पोस्ट के ऊपर, तो ये अपॉर्चुनिटी स्पेशल आपके लिए ही है। फिलहाल इस वैकेंसी के लिए जो ऑनलाइन फॉर्म निकलेंगे ना, वो 10 सितंबर को निकलने वाले हैं, इसलिए रेडी रहिएगा। इसको भी father of all government jobs बोला जाता है, इंडिया की one of the most desirable vacancy में से एक मानी जाती है।
सभी बैचलर डिग्री पास वाले कैंडिडेट फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट पोस्ट के अकॉर्डिंग इसमें होती है। कुछ पोस्ट के लिए 18 से 27 साल होती है जो कि ग्रुप सी की पोस्ट होती है। बहुत सारी ग्रुप बी की पोस्ट होती है जैसे कि उनके लिए 20 से 30 साल एज लिमिट, 20 से 27, 18 से 30 साल, इस तरीके से एज लिमिट इसमें रखी जाती है। फ्रेंड्स, ग्रेड पे कुछ पोस्ट के लिए 5400 होता है, कुछ पोस्ट के लिए 4800 ग्रेड पे, कुछ के लिए 4600 ग्रेड पे, कुछ के लिए 4200 ग्रेड पे होता है। मतलब कुछ पोस्ट के लिए जैसे कि ग्रुप सी की अगर कोई पोस्ट है तो 45,000 सैलरी है, कुछ पोस्ट के लिए 40,000 भी सैलरी है। ग्रुप बी की अगर पोस्ट है तो 54,000 सैलरी है, 65,000 सैलरी है। कुछ पोस्ट के लिए जो कि ज्यादा हायर लेवल की पोस्ट है ऑडिट वगैरह की, उनमें आपकी 72,000 तक की सैलरी मिल जाती है देखने को। क्लियर है? तो जबरदस्त लेवल की पोस्ट है भाई। 10 सितंबर को फॉर्म आ रहे हैं, दिसंबर में शायद एग्जाम हो जाएगा, तो धुआंधार तैयारी शुरू कर दीजिए। बात करते हैं नंबर 4 के बारे में, जो कि है हमारी SBI PO recruitment. State Bank of India के अंदर प्रोबेशनरी ऑफिसर की पोस्ट के ऊपर एक वैकेंसी निकलती है हर साल। इस बार ये वैकेंसी आपको नवंबर या फिर दिसंबर के मंथ के अंदर देखने को मिलेगी। सभी bachelor degree pass candidate form apply कर सकते हैं। जनरल वालों के लिए 21 से 30 साल एज लिमिट होती है। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी गिनी गिनाई 2000 इसके अंदर निकलती है। क्लियर है? सिलेक्शन होने के बाद इनिशियल इन हैंड सैलरी 55,000 के आसपास आपको देखने को मिलेगी। नंबर 3 के बारे में अगर बात करें, वो है हमारी RBI assistant recruitment. Reserve Bank of India के अंदर असिस्टेंट की पोस्ट के ऊपर एक हर साल वैकेंसी निकलती है। ये साल के स्टार्टिंग में निकलती है, जनवरी या फिर फरवरी में हर साल जरूर निकलती है। सभी बैचलर पास कैंडिडेट इस वैकेंसी के लिए फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे। 20 से 28 साल एज लिमिट जनरल वालों के लिए होती है। इनिशियल इन हैंड सैलरी आपको इसमें 46,000 के आसपास मिलती है। तो ये भी बड़े लेवल की पोस्ट है, ग्रुप बी की पोस्ट मानी जाती है। इसमें भी आपको एक प्रॉपर कैबिन मिल जाता है, हमेशा एसी रूम के अंदर बैठ के काम करोगे। बात करते हैं नंबर 2 के बारे में, जो कि निकल के आती है हर साल आईबीपीएस प्योर रिक्रूटमेंट के नाम से। यानी कि फ्रेंड्स, जो हमारे इंडिया के अंदर पब्लिक सेक्टर्स बैंक है 11, जिनको हम गवर्नमेंट बैंक भी बोल देते हैं, जैसे कि बैंक ऑफ बड़ौदा हो गया, पंजाब नेशनल बैंक हो गया, साथ ही महाराष्ट्र बैंक हो गया, ठीक है, 11 पब्लिक सेक्टर बैंक है, उनके अंदर प्रोबेशनरी ऑफिसर की पोस्ट के ऊपर यह वैकेंसी निकलती है। आईबीपीएस इस वैकेंसी को कंडक्ट कराता है। सभी बैचलर डिग्री पास कैंडिडेट इस वैकेंसी के लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। जनरल वालों के लिए 20 से 30 साल एज लिमिट होता है। इस वैकेंसी की एक खास बात है कि यहाँ नंबर ऑफ वैकेंसीज काफी होती हैं, लगभग 6000 के आसपास पीओ की पोस्ट के ऊपर आपको टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज देखने को मिल जाएगी, क्योंकि बहुत कम ऐसे बैंक है जो कि पीओ की पोस्ट के ऊपर इतनी वैकेंसीज निकालते हैं, तो आईबीपीएस ज्यादा वैकेंसी निकालता है, तो चांसेस बढ़ जाते हैं। सिलेक्शन होने के बाद इनिशियल इन हैंड सैलरी बिल्कुल सेम जो कि एसबीआई पीओ को मिलती है 55,000 के आसपास, वही आपको यहां पर मिलेगी, उससे थोड़ी बहुत ऊपर भी मिल सकती है।
फाइनली बात करते हैं नंबर फर्स्ट के बारे में, जो कि एक साल में दो बार निकलती है एफकैट रिक्रूटमेंट के नाम से, यानी कि friends Indian Air Force common admission test, जिसके अंदर हमारी वेरियस ट्रेड या फिर वेरियस पोस्ट होती है, बहुत ही हायर लेवल की पोस्ट होती है, जिसमें हमारी टेक्निकल नॉन टेक्निकल की भी पोस्ट होती है, ground duty technical, ground duty non technical की पोस्ट होती है, साथ ही फ्लाइंग ऑफिसर की भी पोस्ट होती है। यानी कि अगर आपको फाइटर जेट उड़ाने हैं तो ये आपके लिए बेस्ट अपॉर्चुनिटी है इंडियन एयरफोर्स के अंदर। देखिए फ्रेंड, जो हमारी फ्लाइंग ऑफिसर की पोस्ट है वहां पर तो आपको थोड़ी सी टेक्निकल क्वालिफिकेशन की जरूरत पड़ती है, यानी कि 12th में आपने फिजिक्स और मैथ्स से की हो विद 60% मार्क्स और साथ ही कोई बैचलर डिग्री भी पास की हो। लेकिन कुछ नॉन टेक्निकल पोस्ट होती है ग्राउंड ड्यूटी की, जैसे कि हमारी एक एजुकेशन के नाम से पोस्ट होती है, लॉजिस्टिक के नाम से पोस्ट होती है, साथ ही एक पोस्ट एडमिनिस्ट्रेटिव के नाम से होती है। इन सभी पोस्ट के लिए केवल बैचलर डिग्री पास मांगा जाता है। एज लिमिट वही 20 से 26 साल के आसपास आपकी मांगी जाती है। Bachelor degree pass candidate in post के लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। सिलेक्शन होने के बाद इनिशियल इन हैंड सैलरी 57,000 के आसपास आपको मिलती है। तो बहुत ही बढ़िया लेवल की एक ऑफिसर लेवल की पोस्ट इसको माना जाता है। एक साल में दो बार ये वैकेंसी जरूर निकलती है। अब आपको दिसंबर 2022 में देखने को ये मिलने वाली है, ठीक है, एग्जैक्ट आपको दिसंबर में देखने को मिल जाएगी। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैंने आपको total 10 father of all government jobs बताई, जो कि अपने आप में पोस्ट भी बहुत जबरदस्त लेवल की है। ग्रेड पे सिलेक्शन होने के बाद सैलरी आपको मिलती है, बहुत ही कंफर्ट वाली जॉब है। हालांकि शुरुआत में मेहनत थोड़ी सी ज्यादा करनी पड़ेगी, लेकिन यार लाइफ आपकी हमेशा के लिए सेट हो जाएगी। अब काफी सारे लोग सोच रहे होंगे कि भैया आपने एक दो अपॉर्चुनिटी तो बताई नहीं। जी हाँ, मुझे पता है किसकी बात कर रहे हो आप, बात कर रहे हो यूपीएससी सिविल सर्विसेज या फिर आप आईईसी की बात कर रहे होंगे, इंडियन इंजीनियरिंग सर्विस। वो फादर ऑफ गवर्नमेंट जॉब नहीं है, वो तो grand father of government jobs है। अपने आप में उनका तो नेक्स्ट लेवल है, जिसमें दम है अप्लाई करिए, आप फोड़ सकते हो, बस अंदर कॉन्फिडेंस होना चाहिए। हालांकि वहां पर आपकी मेहनत ज्यादा लगती है, वहां पर कॉम्पिटिशन हैवी होता है। बाकी जो top 10 government jobs मैंने आपको बताई, यहां पर थोड़े एफर्ट्स कम लगेंगे, थोड़ी मेहनत कम लगेगी और सिलेक्शन के चांसेस थोड़े ज्यादा हो जाते हैं in comparison of civil services या फिर IES sorry. Clear है? तो भाई ये सब कुछ है, अपने आप में जबरदस्त लेवल का वीडियो मेरे हिसाब से रहा होगा। तो सभी अपॉर्चुनिटीज आपको 2022 के अंदर या फिर 2023 के अंदर देखने को मिल जाएगी। तैयारी रखिएगा, सभी अपॉर्चुनिटी आ रही है वन बाय वन करके, तो तैयारी धांसू वाली आपको करनी पड़ेगी, तब जाके आप सिलेक्शन फोड़ पाओगे। बाकी और कोई आपकी डिमांड हो और कोई आपका सजेशन हो और कोई टॉपिक हो कि भैया इसके ऊपर हमें वीडियो चाहिए, ये टॉप 10 वैकेंसी बताइए आफ्टर 12th या फिर आफ्टर ग्रेजुएशन, जो भी हो कमेंट में बताइए, वरना मैं आपको Instagram के ऊपर मिल जाऊंगा sonu ahlawat के नाम से, वहां पे फॉलो कर लीजिएगा और बिंदास आप डीएम में मुझे सजेशन वगैरह गालियां वगैरह दे सकते हो। और बाकी बुक्स के बारे में बता चुका हूं, ये दोनों जबरदस्त बुक है भाई, इसमें स्टैटिक जीके का भी पोर्शन कवर है, history, geography, polity, economics, general science सब कुछ कवर है। जनरल अवेयरनेस के सबसे ज्यादा बार पूछे गए टॉपिक वाइज जीके के क्वेश्चन कवर है। दोनों बुक का कॉम्बो का भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, परचेज करके तैयारी शुरू कर दीजिएगा।
पूरे इंडिया के अंदर इससे बेस्ट, इससे एग्जाम ओरिएंटेड मटेरियल वाली बुक आपको देखने को नहीं मिलेगी। और लास्ट 12 मंथ वाली करंट अफेयर भी परचेज कर लीजिएगा, लिमिटेड स्टॉक बचा हुआ है, ठीक है, ऑनलाइन अवेलेबल है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेकआउट कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो में यहीं पर अलविदा कहते हैं, मन तो नहीं कर रहा लेकिन कहना पड़ेगा क्योंकि अगली वीडियो में भी तो मिलना है। वीडियो पसंद आया लाइक कर दीजिएगा, प्लीज लाइक करिएगा, ठीक है, और साथ ही कमेंट करिएगा, सजेशन दीजिएगा, दोस्तों आप शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Way to success official Telegram channel के ऊपर टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा, उसको ज्वाइन कर लीजिएगा। तो चलिए यार मिलते हैं अगली वीडियो में बहुत जल्द, तब तक के लिए जय हिंद।